तीन ऑस्ट्रेलियाई खिलाड़ी जो रिकी पोंटिंग की एंट्री के बाद बन सकते हैं punjab kings के नए कप्तान। क्या है पूरी खबर बताएँगे आपको वो कौन से तीन खिलाड़ी है जो इस समय punjab kings का कप्तान बनने की रेस में सबसे आगे है, सब कुछ आपको इस वीडियो में बताने वाले हैं। दोस्तों, आईपीएल के पहले सीजन से लीग का हिस्सा रही punjab kings टीम ने अभी तक एक बार भी खिताब नहीं जीता है। पंजाब का सबसे अच्छा प्रदर्शन 2014 के सीजन में आया था, जब टीम फाइनल तक पहुँचने में कामयाब रही थी। इसके बाद से pbks एक बार भी प्लेऑफ के लिए क्वालिफाई नहीं कर पाई। हाल ही पंजाब फ्रेंचाइजी ने एक बड़ा ऐलान किया और ऑस्ट्रेलिया के दिग्गज रिकी पोंटिंग को अपना हेड कोच नियुक्त किया। पोंटिंग पिछले कुछ सीजन से दिल्ली कैपिटल्स का हिस्सा थे, लेकिन कुछ समय पहले ही उनसे फ्रेंचाइजी ने अलग होने का फैसला किया था। ऐसे में अब पोंटिंग के सामने कुछ बड़ी चुनौतियां रहने वाली हैं, जिसमें से एक IPL 2025 के लिए नए कप्तान का चयन करना होगा। IPL 2024 में punjab kings की कप्तानी शिखर धवन ने की थी, लेकिन वह बीच सीजन ही चोटिल हो गए थे और फिर यह जिम्मेदारी इंग्लैंड के ऑलराउंडर सैम करन को मिली थी। धवन संन्यास ले चुके हैं और करन को रिटेन किया जाएगा या रिलीज, इसको लेकर अभी कुछ पक्के तौर पर नहीं कहा जा सकता है। हालांकि यह भी कयास लगाए जा रहे हैं कि रिकी पोंटिंग के आने से किसी ऑस्ट्रेलियाई को punjab kings का कप्तान बनाया जा सकता है। इसी को ध्यान में रखते हुए हम ऐसे ही तीन ऑस्ट्रेलियाई खिलाड़ियों का जिक्र करने जा रहे हैं जो IPL 2025 में पंजाब फ्रेंचाइजी की कमान संभाल सकते हैं। पहला नाम है डेविड वार्नर का। इंटरनेशनल Cricket से इसी साल संन्यास लेने वाले ऑस्ट्रेलिया के विस्फोटक ओपनर डेविड वार्नर अभी भी लीग Cricket में एक्टिव हैं। IPL 2024 में भी वार्नर ने हिस्सा लिया था और वह दिल्ली कैपिटल्स की टीम में थे, जिसके हेड कोच रिकी पोंटिंग थे। हालांकि अगले सीजन के लिए वार्नर को रिटेन किए जाने की संभावना कम है। ऐसे में वह punjab kings की कप्तानी के दावेदार बन सकते हैं। इस खिलाड़ी को आईपीएल में कप्तानी का काफी अनुभव है और 2016 के सीजन में हैदराबाद की फ्रेंचाइजी के साथ खिताब भी जीता था। दूसरा नाम है मिचेल मार्श का। ऑस्ट्रेलिया के टी बीस कप्तान मिचेल मार्श भी पंजाब की फ्रेंचाइजी के लिए IPL 2025 में कप्तानी का एक विकल्प बन सकते हैं। मार्श भी हालिया सीजन में दिल्ली कैपिटल्स का हिस्सा थे। इस खिलाड़ी को विस्फोटक बल्लेबाजी के साथ साथ मध्यम गति की गेंदबाजी के लिए भी जाना जाता है। मार्श ने ऑस्ट्रेलिया के लिए सबसे छोटे फॉर्मेट में अभी तक 19 में से 16 मैच जीते हैं। ऐसे में उनका रिकॉर्ड भी शानदार है। इसके बाद तीसरा नाम है स्टीव स्मिथ का। punjab kings की कमान IPL 2025 में संभालने वाले दावेदारों की लिस्ट में सबसे मजबूत नाम स्टीव स्मिथ का नजर आता है। स्मिथ ने इस साल टी बीस वर्ल्ड कप के स्क्वाड से ड्रॉप किए जाने के बाद मेजर Cricket लीग में हिस्सा लिया और अपनी कप्तानी में टीम को खिताब भी जितवाया। इस दौरान स्मिथ ने बेहद धमाकेदार अंदाज से रन भी बटोरे। ऐसे में रिकी पोंटिंग स्मिथ को मेगा ऑक्शन में खरीदकर punjab kings का कप्तान बनाने के बारे में सोच सकते हैं। वैसे दोस्तों, punjab kings के नए कप्तान के बारे में आपका क्या सोचना है कमेंट में जरूर बताएं।